हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल प्रिंसवुड एजुकेशन में। पिछली क्लास में एक्सरसाइज फर्स्ट ए के Question No. 7 तक करा चुके हैं। आज की क्लास में Question No. 8 से कराएंगे। तो देखिए Question No. 8 क्या है, arrange the following rational numbers in ascending order. Ascending order में राइट करना है। ये जो क्वेश्चन आपका है असेंडिंग ऑर्डर में राइट करना है। असेंडिंग माने छोटे से बड़े क्रम में। किसमें आपको लिखना है? छोटे से बड़े क्रम में लिखना है, छोटे से बड़े क्रम में। तो इनमें भी कंपेयर करना है आपको। कंपेयर करेंगे कि कौन सा नंबर सबसे छोटा है, छोटे से बड़े क्रम में लिखना है। तो इन चारों नंबर में से कौन सा सबसे छोटा नंबर है, फिर जो बचेगा तीन बचेंगे तो तीन में से कौन सा छोटा सबसे छोटा नंबर उसको राइट करेंगे, फिर दो में से कौन सा छोटा नंबर उसको राइट करेंगे, लास्ट में सबसे जो बड़ा नंबर होगा जो बचा उसको लिख देंगे। तो ये हो जाएगा छोटे से बड़े क्रम में, असेंडिंग ऑर्डर में हो जाएगा। ये भी निगेटिव Rational Number है, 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 माने सभी निगेटिव Rational Number हैं। इसका मतलब इसको कंपेयर करेंगे तो कंपेयर करने के पहले डिनोमिनेटर माइनस में नहीं होना चाहिए, सबसे पहला वर्क है आपका। तो डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से माइनस रिमूव करा दीजिए। तो कैसे कराएंगे? तो ये जो नंबर है इक्वल आपने क्या किया, फोर अपान माइनस नाइन, ये निगेटिव है, जो डिनोमिनेटर है निगेटिव है, तो माइनस में जब डिनोमिनेटर है तो इसका मतलब माइनस वन का इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, और नेक्स्ट में माइनस फाइव अपॉन ट्वेल्व हो गया, ये भी निगेटिव है इसमें डिनोमिनेटर, तो इसमें भी माइनस वन का इंटू करेंगे, तो माइनस वन का इंटू किया, इसमें भी माइनस वन का इंटू किया, और ये आपका माइनस टू अपान थ्री। तो देखिए क्या बन जाएगा, प्लस माइनस का multiply minus four upon minus minus का मल्टीप्लाई प्लस नाइन वन जा नाइन, तो माइनस फोर अपान नाइन हो गया, ये हो गया माइनस फाइव अपान ट्वेल्व, और बिल्कुल सेम इसी तरह से प्लस और माइनस का मल्टीप्लाई माइनस हो जाएगा, सेवन वन जा सेवन अपान माइनस माइनस का मल्टीप्लाई प्लस एटीन वन जा एटीन, और ये आपका हो गया माइनस टू अपान थ्री। अब जो नंबर्स मिले आपके, तो आपने सबसे पहले अभी क्या किया है, अगर डिनोमिनेटर माइनस में है तो डिनोमिनेटर माइनस डिनोमिनेटर को रिमूव करेंगे, कैसे, माइनस वन का मल्टीप्लाई करके, तो ये आपके सभी डिनोमिनेटर्स प्लस में आ गए। अब डिनोमिनेटर को इक्वल करना है, इक्वल करने के लिए एलसीएम लेना पड़ेगा, LCM of nine, twelve, eighteen and three.
इक्वल। अब इनका एलसीएम क्या हो जाएगा? तो एलसीएम के लिए जैसे एक आपको छोटा मेथड बताया गया था ओरल, माने जैसे नाइन, ट्वेल्व, एटीन एंड थ्री, ये आपने लिया, ये चार नंबर है जिनका एलसीएम हमें निकालना है। तो इन चारों में से जो बड़ा नंबर होगा वो एलसीएम माना जाता है। बड़ा नंबर कौन सा? एटीन है। तो इसका मतलब सबसे पहले आपने एटीन एलसीएम लिया। अब देखें एटीन, नाइन टू जा एटीन, नाइन से डिवाइड हो गया, ट्वेल्व से एटीन डिवाइड होगा क्या? पूरा पूरा नहीं डिवाइड होगा, इसका मतलब ये एलसीएम नहीं होगा। अब इसका डबल करिए, तो डबल करें तो एटीन टू जा कितना हो जाएगा? थर्टी सिक्स। अब इस थर्टी सिक्स को डिवाइड करके देखिए तो नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, फोर टाइम्स डिवाइड हो गया, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, ये थ्री टाइम्स ये भी डिवाइड हो गया, एटीन टू जा थर्टी सिक्स और थ्री से इसको डिवाइड करेंगे तो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, माने ट्वेल्व टाइम्स डिवाइड हो जाएगा। तो ये सभी नंबर से डिवाइड हो रहा है, तो इसका मतलब थर्टी सिक्स एलसीएम बन गया। ये आपका क्या हो गया, कैसे आपने बनाया इसको? ओरल, कि जो बड़ा नंबर था उसमें से उसको लिखा, अगर वो सभी नंबर से पूरा पूरा डिवाइड नहीं हो रहा है तो वो एलसीएम नहीं होगा। फिर उसका डबल किया गया, डबल को डिवाइड करके देखा गया तो वो सभी नंबर से डिवाइड हो रहा है, इसका मतलब थर्टी सिक्स एलसीएम हो गया। अगर उस मेथड से नहीं निकाल पा रहे तो फिर ऐसे निकाल लें, जैसे कि आपको पता है नाइन, ट्वेल्व, एटीन एंड थ्री, ये है, इस तरह से निकाल लेंगे डिवीजन मेथड से। तो डिवीजन मेथड से निकालेंगे तो इसमें प्राइम नंबर से डिवाइड करते हैं, तो सबसे पहले प्राइम नंबर है टू, फिर इसके बाद थ्री है, थ्री के बाद में फाइव, फाइव के बाद में सेवन, सेवन के बाद इलेवन, ऐसे करके प्राइम नंबर्स आते हैं, तो उनसे डिवाइड करेंगे। तो सबसे पहले टू लेंगे, तो टू से डिवाइड होने वाले नंबर हैं क्या, तो ये तो डिवाइड होगा नहीं, ट्वेल्व हो जाएगा डिवाइड, एटीन हो जाएगा, तो टू पहले ले लें। तो जो डिवाइड नहीं हो रहा उसको ऐसे राइट कर लेंगे, तो नाइन राइट किया, टू सिक्स जा ट्वेल्व सिक्स टाइम्स, टू नाइन जा एटीन, और थ्री डिवाइड नहीं होगा तो थ्री को ऐसे ही उतार लिया। अभी टू से सिक्स डिवाइड हो जाएगा तो टू फिर ले लिया, नाइन उतार लिया, टू थ्री जा सिक्स, नाइन उतार लिया, थ्री उतार लिया आपने। अब टू से कोई भी नंबर डिवाइड नहीं हो रहा तो आप टू से नहीं डिवाइड करें। अब देखें नेक्स्ट नंबर लें थ्री, तो थ्री से ये नंबर डिवाइड हो रहे हैं, तो थ्री ले लिया, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री टाइम्स, थ्री वन जा थ्री वन टाइम, थ्री थ्री जा नाइन थ्री टाइम्स, थ्री वन जा थ्री। अब ये तो वन वन आ गया, क्योंकि तब तक डिवाइड करते रहते हैं जब तक हर एक नंबर के नीचे वन वन ना आ जाए। तो अब ये थ्री थ्री बच रहा है, तो थ्री से फिर डिवाइड हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री, वन तो ये आ गया, थ्री वन जा थ्री, वन ये आ गया। तो अब इसका एलसीएम क्या बन गया, two into two into three into three, जिससे जिससे डिवाइड किया है, तो टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व, थ्री जा थर्टी सिक्स। ये आपका ये मेथड हो गया सॉल्व करने का। तो इससे आपने निकाल लिया थर्टी सिक्स आ गया, ठीक है।
और वैसे जो ओरल बताया गया था उससे भी आप डायरेक्ट लिख सकते हैं। थर्टी सिक्स हो गया। अब जो फर्स्ट नंबर लिया आपने, फर्स्ट नंबर ले लें माइनस फोर अपान नाइन, तो माइनस फोर अपान नाइन लिया, तो minus four upon nine equal, अब देखें किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इसमें, तो नाइन से इसको डिवाइड करके देखते हैं थर्टी सिक्स को, तो नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, इसका मतलब फोर का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो minus four into four upon nine into four, ये माइनस प्लस का मल्टीप्लाई माइनस फोर फोर जा सिक्सटीन अपान नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, ये आपका एक बन गया। अब दूसरा नंबर ले लें, तो जैसे दूसरा नंबर हमारा क्या है, माइनस फाइव अपान ट्वेल्व है, तो माइनस फाइव अपान ट्वेल्व ले लिया आपने इक्वल, तो ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, थ्री टाइम्स गया, तो इसका मतलब इसमें थ्री का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो minus five into three upon twelve into three equal minus plus का मल्टीप्लाई माइनस फाइव थ्री जा फिफ्टीन अपान ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स। अब थर्ड नंबर ले लें, कौन, माइनस सेवन अपान एटीन, तो माइनस सेवन अपान एटीन ले लिया आपने, तो एटीन टू जा थर्टी सिक्स, एटीन से डिवाइड किया एलसीएम को, तो एटीन टू जा थर्टी सिक्स, टू बार गया, तो अब टू का मल्टीप्लाई कर लें, तो minus seven upon eighteen into two into two, तो ये आ गया माइनस प्लस का मल्टीप्लाई माइनस सेवन टू जा फोर्टीन अपान एटीन टू जा थर्टी सिक्स। अब नेक्स्ट नंबर लेते हैं, माइनस टू अपान थ्री लेते हैं, तो माइनस टू अपान थ्री लिया गया। अब थ्री का अगर इसमें डिवाइड करेंगे तो थ्री वन जा थ्री वन टाइम जाएगा, फिर थ्री टू जा सिक्स, माने ट्वेल्व टाइम जाएगा, तो ट्वेल्व का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो इसमें minus two into twelve upon three into twelve ये रखा, इक्वल हो गया माइनस प्लस का मल्टीप्लाई माइनस ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर अपान ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स। तो सभी के डिनोमिनेटर्स देखिए इक्वल हो गए, thirty six thirty six thirty six thirty six आ गए। अब इनको हमें किसमें चेंज करना है, असेंडिंग आर्डर में राइट करना है। इसको किसमें राइट करना है, असेंडिंग आर्डर में, तो in ascending order, ascending order, ascending order में राइट करें। तो देखिए असेंडिंग आर्डर में राइट करने के लिए क्या बनेगा इसमें, फर्स्ट नंबर इसमें देखिए माइनस सिक्सटीन अपान थर्टी सिक्स है, माइनस फिफ्टीन अपान थर्टी सिक्स है, minus fourteen upon thirty six है, minus twenty four upon thirty six है। तो सभी निगेटिव Rational Number है, तो हमें सबसे छोटा नंबर ढूंढना है। तो छोटा नंबर कौन सा होगा, जो सबसे बड़ा नंबर होगा देखने में, माइनस में जो बड़ा नंबर लिखा होगा वही छोटा होगा। तो देखिए minus twenty four, minus fourteen, minus fifteen, minus sixteen, तो माइनस कौन सा है, सबसे बड़ा नंबर जो लिखा है माइनस में, ये लिखा हुआ है, इसका मतलब ये सबसे छोटा नंबर है। तो इसको राइट किया आपने minus twenty four upon thirty six, क्योंकि असेंडिंग आर्डर में तो ये छोटा नंबर है, उसके बाद बड़ा नंबर आने वाला है। अब जो शेष थ्री नंबर्स बचे, उनमें देखें कौन सा छोटा नंबर है, तो इनमें माइनस में लिखे हुए जो सबसे बड़ा नंबर लिखा होगा वही छोटा होगा, तो minus sixteen upon thirty six, तो आपने minus sixteen upon thirty six write किया। और उसके बाद में ये दो बचे, इनमें कौन सा छोटा नंबर है, तो minus fifteen upon thirty six, minus fifteen upon thirty six और उसके बाद में minus fourteen upon thirty six बचा। तो ये पूरे नंबर्स हो गए। अब इसका ओरिजिनल फॉर्म राइट कर लें तो minus twenty four upon thirty six कौन सा नंबर था, माइनस टू अपान थ्री था, माइनस क्या था, टू अपान थ्री, तो ये आपका माइनस टू अपान थ्री है, तो minus two upon three write कर लिया। Minus sixteen upon thirty six ये कौन सा था, माइनस फोर अपान नाइन, तो माइनस फोर अपान नाइन है, इसका ओरिजिनल फॉर्म क्या, four upon minus nine, four upon minus nine. Minus fifteen upon thirty six ये माइनस फाइव अपान ट्वेल्व है, तो minus five upon twelve write कर लिया आपने। Minus fourteen upon thirty six ये माइनस सेवन अपान एट्टीन है, तो माइनस सेवन अपान एट्टीन कहाँ लिखा हुआ है, ये सेवन अपान माइनस एट्टीन, इसका ओरिजिनल फॉर्म है सेवन अपान माइनस एट्टीन। यही आपका आंसर होगा, असेंडिंग ऑर्डर में आपने लिख दिया। Part third, three upon minus five comma minus seven upon ten minus eleven upon fifteen and minus thirteen upon twenty, इसको असेंडिंग ऑर्डर में राइट करना है। तो यहाँ पर देखें कि ये जो नंबर आपका थ्री अपॉन माइनस फाइव है, ये आपका किसमें, डिनोमिनेटर इसमें माइनस में है, तो पहले डिनोमिनेटर को प्लस में कर लें, तो ये प्लस में करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका थ्री अपान माइनस फाइव, इसमें माइनस वन का इंटू करना पड़ेगा, और ये आपके माइनस सेवन अपान टेन हो गया, माइनस इलेवन अपान फिफ्टीन हुआ, और ये माइनस थर्टीन अपान ट्वेंटी हो गया। देखिए नेक्स्ट में प्लस माइनस का मल्टीप्लाई माइनस थ्री वन जा three upon minus minus plus five one जा फाइव, ये प्लस का फाइव आ गया, ये माइनस सेवन अपान टेन हो गया, और ये माइनस इलेवन अपान फिफ्टीन, और ये हो गया माइनस थर्टीन अपान ट्वेंटी हो गया। अब आपके सभी जो डिनोमिनेटर्स हैं, डिनोमिनेटर्स प्लस में आ गए। अब इन डिनोमिनेटर का एलसीएम ले लें, क्योंकि डिनोमिनेटर्स को इक्वल करना है, तो LCM of five, ten, fifteen and twenty, ये फोर नंबर्स हैं, इनका एलसीएम क्या हो जाएगा, तो देखिए five, ten, fifteen and twenty, तो एलसीएम आप निकाल लें, जिस तरह से भी आप निकाल पाएँ, ओरल निकाल पाएँ तो ओरल निकाल लें, डिवीजन मेथड से निकालना हो तो डिवीजन मेथड से निकाल लें। तो सपोज करिए कि आप डिवीजन मेथड से निकालने जा रहे हैं फाइव, टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी, अब यहाँ पर टू से ये नंबर कैंसिल हो रहा है और ये कैंसिल हो रहा है, कटेगा, तो टू को आपने राइट किया, फाइव नहीं, फाइव नहीं डिवाइड होगा टू से, फाइव ऐसे लिख दिया, टू फाइव जा टेन और फिफ्टीन लिख दिया आपने, टू टेन जा ट्वेंटी, टू से ये फिर टेन डिवाइड हो जाएगा, तो फाइव को ऐसे लिख दिया, फाइव पे उतार दिया, ये फिफ्टीन उतार दिया और टू फाइव जा टेन। अब ये आपका थ्री से ये नंबर डिवाइड होगा, तो थ्री लिख दें, फाइव उतार दिया आपने, फाइव उतार दिया, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फाइव। अब इसके बाद फाइव से डिवाइड होगा तो फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, वन वन आ गया। तो जो इनको मल्टीप्लाई किया गया तो two into two into three into five, तो ये कितना आ गया, टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व, फाइव जा सिक्सटी, सिक्सटी आ गया। तो इसका मतलब इनका एलसीएम हो गया सिक्सटी हो गया। अब सभी को सिक्सटी एलसीएम के रूप में लाना है, तो फर्स्ट नंबर ले लेते हैं minus three upon five, just minus three upon five ले लिया आपने। फाइव से सिक्सटी को अगर हम डिवाइड करें, फाइव से सिक्सटी को डिवाइड करके देख लें कितने टाइम्स जा रहा है, फाइव वन जा फाइव, सिक्स में फाइव माइनस किया वन आया, जीरो उतार लिया, फाइव टू जा टेन, ट्वेल्व आ गया। ट्वेल्व आया तो इसका मतलब ट्वेल्व का मल्टीप्लाई इसमें किया जाएगा, तो minus three into twelve upon five into twelve equal minus plus का मल्टीप्लाई माइनस ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स अपान ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, ये आ गया। अब सेकेंड नंबर ले लें, माइनस सेवन अपान टेन, तो टेन से सिक्सटी को डिवाइड करेंगे तो टेन सिक्स जा सिक्सटी, तो इसका मतलब सिक्स का मल्टीप्लाई होगा, तो minus seven into six upon ten into six equal minus plus का मल्टीप्लाई माइनस सेवन सिक्स जा फोर्टी टू अपान टेन सिक्स जा सिक्सटी। अब लेते हैं माइनस इलेवन अपान फिफ्टीन ले लेते हैं, तो माइनस इलेवन अपान फिफ्टीन ले लिया आपने। अब फिफ्टीन से इसको डिवाइड करें तो फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी, फोर टाइम्स गया, तो इसका मतलब फोर का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो minus eleven into four upon fifteen into four equal, ये माइनस प्लस का मल्टीप्लाई माइनस इलेवन फोर जा फोर्टी फोर अपान फिफ्टीन फोर जा सिक्सटी। अब नेक्स्ट नंबर लेते हैं माइनस थर्टीन अपान ट्वेंटी, तो माइनस थर्टीन अपान ट्वेंटी लिया, तो यहां पर देखा ट्वेंटी थ्री जा थ्री सिक्सटी, थ्री टाइम्स गया, तो थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो minus thirteen into three upon twenty into three equal minus plus का मल्टीप्लाई माइनस थर्टीन थ्री जा थर्टी नाइन अपान ट्वेंटी थ्री जा सिक्सटी। तो सभी देखा कि जितने भी Rational Numbers थे सभी का डिनोमिनेटर सिक्सटी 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 आ गया। तो इसे असेंडिंग ऑर्डर में राइट करेंगे, तो अब राइट कर लें in ascending order, in ascending order.
असेंडिंग ऑर्डर में राइट कर लें। तो देखिए इनमें देखें कि सबसे छोटा नंबर, छोटे से बड़े क्रम में लिखना होता है, सबसे छोटा नंबर देखें इसमें, तो ये minus thirty six upon sixty है, minus forty two upon sixty है, minus forty four upon sixty है, minus thirty nine upon sixty है। तो सभी निगेटिव Rational Number है। तो निगेटिव Rational Number में जो मान, छोटा मान कौन सा होगा, जो सबसे बड़ा लिखा होगा माइनस में, माइनस में जो सबसे बड़ा लिखा होगा, तो माइनस सब, सबसे बड़ा कौन लिखा है, minus thirty six, minus forty two, minus forty four, minus thirty nine. तो माइनस फोर्टी फोर लिखा हुआ था, ये आपको लिखना पड़ेगा। तो minus forty four upon sixty सबसे बड़ा नंबर यही लिखा है माइनस में, तो यही सबसे छोटा नंबर हो गया आपका। आप छोटे का निशान लगा दें स्मॉलर का। आप देखिए बाकी जो बचे उनमें कौन छोटा नंबर है, तो वो सबसे बड़ा नंबर यही लिखा हुआ माइनस फोर्टी टू लिखा हुआ है, तो इसका मतलब ये सबसे छोटा नंबर होगा इन तीन में। तो माइनस का forty two upon sixty less than, अब जो ये टू बचे इनमें minus thirty nine upon sixty हो जाएगा, minus thirty nine upon sixty, और लास्ट में कौन सा बचा, minus thirty six upon sixty. तो ये फोर नंबर्स थे, फोर नंबर लिख दिए आपने। अब इसका ओरिजिनल रूप लिख दें तो minus forty four upon sixty कौन सा नंबर है, माइनस इलेवन अपान फिफ्टीन है, तो ये आपका है माइनस इलेवन अपान फिफ्टीन हो गया। तो minus eleven upon fifteen less than minus forty two upon sixty कौन सा है, ये नंबर है माइनस सेवन अपान टेन है, माइनस सेवन अपान टेन हो गया, minus seven upon ten write कर लिया आपने। और उसके बाद minus thirty nine upon sixty ये कौन सा है, लास्ट वाला नंबर है माइनस थर्टीन अपान ट्वेंटी, तो ये आपका हो गया माइनस थर्टीन अपान ट्वेंटी। और इसके बाद less than minus thirty six upon sixty कौन सा है, ये फर्स्ट नंबर है, तो जो आपका लिखा हुआ था फर्स्ट नंबर थ्री अपान माइनस फाइव। तो ये असेंडिंग ऑर्डर में आपने राइट कर लिया, यही आंसर हो गया। सेकेंड पार्ट, तो सेकेंड पार्ट में देखें minus three upon four, five upon minus twelve, minus seven upon sixteen, nine upon minus twenty four. तो बिल्कुल जो पार्ट इसमें फर्स्ट और थर्ड में जिस तरह से किया बिल्कुल सेम उसी तरह से आपका उसी पैटर्न से किया जाएगा। तो यहां पर देखिए ये डिनोमिनेटर्स इसके माइनस में है, फाइव अपान माइनस ट्वेल्व में डिनोमिनेटर माइनस में है, नाइन अपान माइनस ट्वेंटी फोर में माइनस में है डिनोमिनेटर। तो इनमें क्या किया जाएगा, इनमें माइनस वन का मल्टीप्लाई कर देंगे। क्या करेंगे, इनमें माइनस वन का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये तो माइनस थ्री अपान फोर हो जाएगा, इसमें माइनस वन का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये माइनस फाइव अपान ट्वेल्व हो जाएगा, ये माइनस सेवन अपान सिक्सटीन हो जाएगा, इसमें माइनस वन का मल्टीप्लाई करेंगे दोनों में तो ये हो जाएगा minus nine upon twenty four हो जाएगा। तो अब जो आ गया उसमें जो डिनोमिनेटर्स हैं उनका एलसीएम ले लें, एलसीएम ले लें और सब जितने भी माइनस थ्री अपान फोर है फिर इसको जितना एलसीएम आएगा उस एलसीएम के अकॉर्डिंग उसका डिनोमिनेटर बना लेंगे मल्टीप्लाई करके। इस तरह से करेंगे, फिर उसको असेंडिंग ऑर्डर में राइट कर लेंगे।
तो ये क्वेश्चन नंबर सेकंड करेंगे, बिल्कुल सेम चीज, इसमें माइनस ट्वेंटी एट है जो फोर्थ पार्ट में है, thirteen upon minus twenty twenty eight, ये आपका माइनस में डिनोमिनेटर है तो इसमें इंटू माइनस वन करना पड़ेगा, तो ये minus thirteen upon twenty eight हो जाएगा। तो फिर इसको भी उसी तरह से डिनोमिनेटर का एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम लेने के बाद में सभी को जितना एलसीएम आया है उतने डिनोमिनेटर के रूप में लिख लेंगे, फिर कंपेयर कर लेंगे, कंपेयर करने के बाद असेंडिंग ऑर्डर में राइट कर लेंगे। तो इस तरह से सेकंड और फोर्थ करेंगे, उसको कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे, जिनको प्रॉब्लम होगी तो वो कमेंट बॉक्स में पूछ लेंगे। नेक्स्ट क्लास में एक्सरसाइज फर्स्ट ए के क्वेश्चन नंबर नाइन से कराएंगे। मैथ्स की सभी क्लासेस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से जाकर आप देख सकते हैं। पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में।